What's up guys, IBBF Championship Mr. India Lodhyana में हो रही है और कल से इनके जो है वेइंग स्टार्ट हो जाएगी सारे अथलीट्स की और सबको टाग नमबर दे दिये जाएगे So guys मैं आपको बताना चाता हूँ जो IBBF है इंडिया की सबसे बड़ी आस्सोसेशन है और मुझे अब तक ये सबसे अच्छी एस्सोसेशन लगती है क्योंकि यहाँ पर बहुत ही फिर जजजिंग होती है और एक और मैं आपको बाद बता दूँ जितने भी अच्छे हमारे इंडियन आथलीट हैं से राम निवास जी है मुर्दी जी है सुनीत यादर है और मनोज पाटेल भी मिस्टर इंडिया आई बीएफ से ही बने थे और इसके इलावा जितने भी आप एफलीट के नाम आप सुनते हैं जैसे कि यतंदर सिंग जी है और उनके बड़े ब्रदर है वितंदर जी और संगलाम चौगले है अरुन है और इंडियन फेंडरिशे इंडियन जो सर्विसेज है जितनी भी गॉर्मेंट जॉब की वो सारी आई बीएफ के अथलीट ही उनके अथलीट ही जाते हैं जो गाइज यह बहुत बड़ा चैंपिंशिप होने वाला है बहुत बड़ा शोगा इसमें बहुत बड़े बड़े अथलीट आने वाले हैं हम लोग कल उनका व्लोग शूट करने वाले हैं मेरे साथ होंगे रोहित और निपोन अगरवाल जी भी आ रहे हैं वहां पर और बहुत ही मजा आने वाला है बहुत ही अच्छा सा एक इंवार्मेंट करेट हो जाता है जहां पर इतने बड़े-बड़े अथलीट आते हैं और एक और बात जब नहीं यह जजिंग कर रहे होते हैं तो प्रपर टाइम लेते हैं और यह समझते हैं 35,000 लपीज थी फीज तो लेकिन 7 स्टार 5 स्टार रोडेल का स्टेट पूने में 7 डेज का फ्री आफ कास था उसी के बीच में था 7 डेज का खाना पाईना सबकुछ उसी में था और जब एक अथलीट को फूड मिल जाता है ना 24 hours का एक फिसिलिटी मिल जाती है रहने का तो यह बहुत ही अच्छा लगता है इवें मिस्टर इंडिया में थी इनकी फीज सबसे कम थी मिस्टर इंडिया पूने में मैंने चेन्ने में कंपीट किया था 3500 रुपीज में फिजीक की फिजीक थी आना जाना लुग्याना से लेके चिननाए एंड उसके बाद 3 डेज 5 स्टर स्टे खाना पीना सब कुछ बीच में था तो इस चीज की यार बहुत ही अच्छी चीज लगती है इस association की क्योंकि यार या ये अथलीट को मतलब कि अच्छे से केर करते हैं पर मेडिकल टीम होती है इनके पास बहुत सारी कॉंटेस्ट में बड़े-बड़े कॉंटेस्ट में मैंने देखा है कि यार पानी की बॉडल तक ही रखी होती तो ये इस चीज को सल्यूट है इस association की और गार इस बहुत मजा आने वाला है तो वीडियो में मेरे साथ जो लोग नहीं हैं देखने एस वीडियो को वीडियो को प्लीज सब्सक्राइब कर लेजे पैल आइकन को प्रेस कर दीजे ताकि आपको सारी वीडियो प्र मिलती रहे हम बाक-टू-बैक शूट करके आपको स्कूट वहीं पर अपलोड करते रहेंगे जिल लोकों ने अमस्तों ओलम्पय के टाइम पे मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है थैंक्यू उनको इसी तरह ही प्यार बनाते रहेंगे और भी बहुत सारी नौलेज़वारी वीडियो में लेके आऊँगा बस ये इसके बाद ये खतम हो जाए कॉंटेस्ट फिनिश हो जाएगा उसके बाद मेरा वीडियो आएगा काइट के उपर व्लोग जाएगे और फिटनर्स के टिप्स भी आएगे वाकॉर्ट के टिप्स आएगे मेंच पेशली मेंच फिजीक के उपर वीडियो आएगा और खुद मैंने अपना जो प्रेप स्टार्ट करना है शेरू क्लासिक जुलाई के लिए वो भी सारा मैं अपलोड करूँगा सो बनी ले हीगा मेरे साथ स्टेटियू थांक यू सो मच